नमस्कार दोस्तों, मैं surataramswami, मेरे YouTube channel artline SR Swami पर आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, आज हमने श्री शांतिलाल जी शर्मा ग्राम रेडी बुरावास के घर के अंदर अंदर का जो पुट्टी का कार्य था वो कार्य हमने कंप्लीट कर लिया है और उस पर फिर रेजमाल की घिसाई अच्छी तरह से करने के बाद हमने प्राइमर का फर्स्ट कोट लगाना शुरू कर दिया है। और ये प्राइमर का जो फर्स्ट कोट है वो हमने शुरू किया है ऊपर के रूम से, और इससे ऊपर के रूम के बाद में हम सीढ़ियों पर और अंदर जो मेन हॉल है, रसोई है, मेन बैठक रूम है, बाहर का गैलरी है, वहाँ पर हम प्राइमर का जो कोट है वो लगाएंगे। और प्राइमर का कोट लगने के बाद ये जंगले वगैरह जो भी बचे हैं इन पे ऑयल पेंट होगा और फिर हम अंदर अंदर का घर इनको कंप्लीट दे देंगे। फिर ये बाहर से ये जो मैं कार्बन आपको दिखा रहा हूँ, ये कार्बन का पूरी तरह से घसाई वगैरह करने के बाद ही हम इस पर प्राइमर और colour का कोट है वो हम लगाएंगे। ये कार्बन अच्छी तरह से साफ़ करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर कार्बन रह गया तो वहाँ पर colour का पपड़ी बनते देर नहीं लगती, इसलिए ये कार्बन है वो अच्छी तरह से हमें साफ़ करना पड़ेगा। और ये पीछे आप पवन जी शर्मा का घर देख रही हैं, ये घर भी हमने ही कंप्लीट किया था, आज से शायद पंद्रह दिन पहले हमने कंप्लीट किया था, वो वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ। और आज दो मेरे नए पेंटर भाई हैं, उनको बुलाया है मैंने तारानगर से, और इनमें से एक ये फारूक है और दूसरा अजय कुमार। और ये है इनका मेन हॉल, और मेन हॉल का जो रेजमाल था वो कंप्लीट पहले ही हो गया था और हमने प्राइमर का फर्स्ट कोट इसमें शुरू कर दिया है। पुट्टी और प्राइमर ये जब दीवारों पर लग जाता है तो घर काफ़ी खूबसूरत लगने लगता है काफ़ी। और सफ़ेदी का तो आप जानते ही हैं, सफ़ेदी काफ़ी अच्छा लगता है दीवारों पर। हाँ, हल्का colour हो तो भी चलेगा, पर ज़्यादातर 90% घरों में यही सब पुट्टी और प्राइमर है वो चलता है। और पुट्टी और प्राइमर काफ़ी खूबसूरत भी लगता है, ऐसा नहीं है कि ये अलग लगता है, काफ़ी मतलब आँखों को भाने वाला ये वाइट कलर है वो होता है। और इनके जस्ट बाजू में आप जो रसोई देख रहे हैं उसमें भी एक पेंटर भाई लगा हुआ है अंदर, श्री गजानंद स्वामी मेरे छोटे भाई, वो भी लगे हुए हैं अंदर। और ये देखिए, ये तो काफ़ी स्पीड से लगे हुए हैं क्योंकि इनको दो दिन के लिए मैंने बुलाया है काम पर। और ये दो दिन तक मुझे काम में थोड़ा हाथ बटाकर फिर इनको मैं गौशाला में काम करने के लिए भेजूँगा। और गौशाला का जो ऑफिस है वो भी हम तैयार करेंगे। और थ्री डी पेंटिंग्स गौशाला के जो ऑफिस है उसमें बनेगा, पर वो थ्री डी तो मैं ही बनाऊँगा। ये पूरा उसमें जो colour है वो colour लगाकर ये आएंगे, फिर इनको तीसरी जगह पर भेजा जाएगा काम के लिए। ये इनके घर का रसोई, और रसोई भी काफ़ी बड़ा है इनका। तो ये लगभग कल है वो अंदर अंदर का जो colour कार्य है वो कल कंप्लीट हो जाएगा। और फिर हम बाहर का जो colour है वो शुरू करेंगे, उसमें तीन से चार दिन आराम से लगेंगे। चलो भाई, ये मशीन ले लेते हैं और इसे गौशाला में ले जाकर छोड़ देते हैं ताकि सुबह जब ऑफिस में पुट्टी लगाया जाए तो अजय और फारूक का हाथ न अड़े, इसीलिए हम ये लेकर जा रहे हैं ताकि सवेरे सवेरे यहाँ पर नहीं आना पड़ेगा, वहीं से अपना ये काम है वो शुरू कर देंगे और मशीन से पुट्टी बनाकर आराम से ये शुरू कर सकते हैं। तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा दोस्तों, राम राम, जय हिंद।